नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. शनिदेव हो रहे हैं वक्री, यानी शनिदेव की उल्टी चाल चलना अगर हम ज्योतिष की माने तो बहुत अच्छा नहीं माना जाता है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है, शास्त्रों में ऐसा वर्णन आता है कि जब शनिदेव वक्री अवस्था में आते हैं तो दुर्भिक्ष फैलता है, प्रजाजन में बीमारियां, पीड़ाएं होती हैं और इसीलिए इनका वक्री होना अच्छा नहीं माना जाता। तो इस बार जो शनिदेव वक्री होंगे तो 11 अक्टूबर 2021 को वो मार्गी हो जाएंगे और मकर राशि में ही होंगे। तो आप तमाम राशियों पर इसका प्रभाव भी पड़ेगा। शनिदेव के वक्री होने से जीवन में क्या कुछ बड़ा बदलाव आएगा, आज हम आपके साथ यही तो साझा करेंगे। शनिदेव जब भी वक्री होते हैं ना, जीवन में बहुत सारे उथल पुथल मचाते हैं। और दूसरी तरफ चूंकि देखिए जो राशि पर ढैया साढ़े साती चल रही होती है उनके ऊपर थोड़ा सा वक्री शनि आ, ऐसा मान कर चलें कि आपको ज़्यादा सावधान रहने की आवश्यकता होती है। जैसे कि वर्तमान में धनु, मकर और कुंभ राशि पर साढ़े साती चल रही है और तुला मिथुन पर ढैया चल रही है, तो आपको रोज़ शाम में कम से कम पाँच बार शनिदेव के मंत्र का जप करें, ओम शं शनिचराय नमः या फिर शनि चालीसा का पाठ करें तो आपको राहत मिलेगी। दूसरी तरफ जो मेष वाले हैं उनके जीवन में इस शनिदेव के वक्री होने का प्रभाव थोड़ा अलग होगा, क्योंकि दसम स्थान पे होंगे वक्री। ऐसे में कार्यों को लेकर थोड़ी दौड़ भाग तो रहेगी, लेकिन दूसरी तरफ कुछ अच्छी चीज़ें भी होंगी। जैसे कि जो मेष वाले हैं आपके दसवें घर में हैं, दसवां घर होता है करियर का। अब इस समय शनिदेव आपके करियर में बस ये समझ लें कि चार चांद लगाएंगे, लेकिन मेहनत करवाएंगे, मेहनत का फल देगा। और शनिदेव की उल्टी चाल शुरू होने के बाद आपके जीवन में, हालांकि अभी मई जून का महीना थोड़ा सा आपके लिए विरुद्ध में है, लेकिन अगस्त के महीने में कुछ ऐसा होगा जो आपके सपने रहे होंगे, सपने पूरे होंगे। जो वृषभ वाले हैं उनके लिए वक्री शनि आपके जीवन में अच्छी चीज़ें तो करेंगे, मेहनत से लाभ दिलाएंगे, लेकिन पिता के साथ रिश्तों को बेहतर करके चलें तो बढ़िया होगा। अगर आप जॉब करते हैं तो पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति तो होगी, लेकिन वाणी पर कंट्रोल रखना होगा। ऐसा नहीं कि कुछ भी बोल दें तैस में आकर फिर परेशानी होगी। पर दूसरी तरफ धन, व्यापार, नौकरी के मामलों में फायदा भी होगा और पैतृक संपत्ति का लाभ भी होगा। यानी वक्री शनि आपके नौवें घर में है और हमेशा ही परेशानी का कारण बनते हैं, लेकिन बड़े बुजुर्गों का अगर आशीर्वाद मिल जाए तो खूब तरक्की करते हैं। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों, चल रही है आपके ऊपर ढैया और जो शनिदेव हैं वक्री चल रहे हैं। अब ऐसे में स्थिति थोड़ी खराब होगी, खासकर चोट चपेट ना लग जाए, गिर ना जाए, नौकरी व्यवसाय के मामलों में थोड़ा सा संभल के रहना है और मेहनत खूब करें। हालांकि उल्टी चाल आपके लिए रिश्तों में थोड़ी सी दूरियां दिखा रहा है, तो रिश्तों को संभाल के रखें, वाणी पर कंट्रोल रखें तो बढ़िया रहेगा। और साथ ही साथ व्यापार में हानि ना हो जाए तो ज़रूरत से ज़्यादा उधार देने से बचें, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और वाहन चलाने के समय थोड़ा सावधान रहिएगा तो आपके लिए बढ़िया रहेगा।
स्वास्थ्य का ध्यान रखना अति आवश्यक है। कर्क राशि, पार्टनरशिप में कोई काम करते हैं या फिर दाम्पत्य जीवन में थोड़ी सी परेशानी है तो रिश्तों को संभालें, क्योंकि वाद विवाद की स्थिति दिखती है, धन के मामलों में थोड़ी संकट दिखती है और इस समय विवाह जैसी चीज़ों में रुकावटें आएंगी, तो थोड़ा सा अभी रुक जाएं अगर आप अविवाहित हैं तो। और दूसरी तरफ जो कर्क वाले हैं, देखिए आपके लिए ये वक्त शनिदेव की उल्टी चाल बहुत खास रहेगी, क्योंकि सातवें भाव में वक्री होंगे तो कोई मामले में आपको नुकसान होगा, क्रोध बढ़ेगा, विवाह में अड़चने भी आएंगी, लेकिन थोड़ा सा ध्यान देना है कि वक्री शनि आपको व्यापार में लाभ देगा, तो यहाँ पर आप पैसे इन्वेस्ट करते हैं तो अगले समय तक लाभ मिलेगा। सिंह राशि, छठे भाव में वक्री हैं, अब यहाँ पर क्या होगा, बीमारियों से छुटकारा मिलेगा, जीवन में तरक्की मिलेंगे, नौकरी व्यापार में प्रमोशन के योग हैं, पुरानी बीमारियों से छुटकारा मिल रहा है, नौकरी में स्थिरता आएगी। लेकिन इस समय क्या होगा ना, जरूरत से ज़्यादा किसी पर भरोसा ना करें, अपने कर्म करते जाएं, कर्म प्रधान हो जाए, आपके लिए बढ़िया वक्त है। और रोग स्थान पे वक्री हो रहा है तो थोड़ा सा स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा, थोड़ी सी बीमारियों के पीछे दौड़ भाग बढ़ेगी, क्योंकि इस समय कोरोना वायरस के भी वक्त है, तो संभल के रहना होगा। कन्या राशि वालों, संतान पक्ष, शिक्षा, इन सभी चीज़ों का आपका ध्यान रखना है और खर्च थोड़ा बढ़ेगा, अपनों के साथ कहीं विवाद ना हो जाए इसका भी आपको ख्याल रखना है। और इस समय आपके ऊपर ना तो साढ़े साती चल रही है ना ही ढैया चल रही है। इसके साथ ही जो कन्या वाले हैं, आपके पांचवें भाव में शनिदेव वक्री होने जा रहे हैं, तो संतान से शुभ समाचार भी मिलेगा, नौकरी व्यापार में धन के मामलों में उपलब्धियां मिलेगी और स्वास्थ्य रिश्तों के मामलों में थोड़ा संभल के रहने की आवश्यकता है। साथ ही इस समय देखिए कन्या वालों, आपको थोड़ा सा अपनी वाणी पर भी कंट्रोल रखना होगा और कुछ भ्रम की स्थिति हो सकती है, कर्मचारियों के साथ विवाद ना हो जाए इसका ध्यान रखिएगा। जो तुला वाले हैं उनके लिए आपके ऊपर चल रही है ढैया और वक्री शनि इस समय थोड़ी परेशान करेंगे, व्यापार में नुकसान होगा, इस समय कहीं भी पैसे इन्वेस्ट ना करें और यहाँ पर माता से किसी भी तरह का विवाद वगैरह ना हो जाए इसका ध्यान रखना है। और इस समय कई तरह के झगड़े वगैरह में भी फंसने के योग हैं, वाद विवाद से दूर ही रहें तो बढ़िया रहेगा, क्योंकि आपके ऊपर ढैया चल रही है तो थोड़ी परेशानी बढ़ी हुई है। और इस समय आप तुला वालों, वैसे तो उल्टी चाल आपको वाहन बंगला का सुख देगा, अपना मकान प्रॉपर्टी का भी सुख देगा और घर में सुख शांति बनाने के लिए थोड़ा सा आपको यहाँ पर संभल के रहना होगा। उल्टी चाल आपके क्रोध की वजह बन सकती है, तो वाणी क्रोध पर कंट्रोल रखना है। जो वृश्चिक वाले हैं, तीसरे भाव में शनिदेव के वक्री होने से आपको सबसे ज़्यादा फायदा होगा, क्योंकि मनचाही जगह पोस्टिंग होगी, पिता भाई का सहयोग मिलेगा, आप अपनी कार्यकुशलता के दम पर आप उपलब्धि हासिल कर ही लेंगे। साथ ही साथ जो वृश्चिक वाले हैं उनके लिए देखिए यहाँ पर कोई नया काम करने की सोच रहे हैं तो ये समय अच्छा है और इस समय आपको बस ये समझ लें कि रुका हुआ तमाम कार्य दोस्तों की सहायता से पूरा हो जाएगा आपका। और जो धनु वाले हैं आपके ऊपर चल रही है साढ़े साती, अब चूंकि ये आखिरी चरण है तो जाते जाते सोने की तरह तपा कर आपको कुंदन बनाएंगे और व्यापारियों के लिए थोड़ा मेहनत तो कराएंगे। तो इस समय धन से जुड़ी समस्या परेशान करेगी और इस समय आपका कोई भी काम नहीं रुकेगा, पिता से धन की मदद भी मिलेगी और बहुत ही संयम से आपको काम लेना होगा। तो धनु वालों आपके लिए ये वक्त थोड़ा सा परेशानी भरा हुआ है, लेकिन कुछ मामलों में आपके लिए लाभ भी देकर जाएगा। तो ऐसे में आपको आ, किसी भी तरह के नुकसान से बचने के लिए चूँकि कहीं भी पैसे इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो सोच विचार कर कर लें। प्रॉपर्टी के मामले में लाभ होगा, ससुराल से रिश्ते न बिगड़ जाएं इसका ध्यान रखिएगा। जो मकर वाले हैं, चूँकि यहाँ पर लग्न में बैठे हुए हैं तो उल्टी चाल आपको फायदा तो देगा, आपका मनोबल बढ़ेगा, महत्वाकांक्षाएं बढ़ेंगी, नौकरी व्यापार में तरक्की भी होगी और धन के मामलों में लाभ भी होगा। लेकिन विवाह संबंधी मामलों में थोड़ी रुकावट आएगी, तो आपको यहाँ पर शांत रहना होगा। अब यहाँ पर देखिए मकर वालों, आपके लिए ये शनिदेव की साढ़े साती का दूसरा चरण शुरू हो रहा है, तो मानसिक परेशानियां थोड़ी सी बढ़ती भी नजर आएगी, तो इसका भी आपको ध्यान रखना होगा। निर्णय लेने की जो शक्ति है वो आपका आपको परेशान करेगी। जीवन साथी के साथ मतभेद न बढ़ जाए, इसलिए यहाँ पर सूझबूझ से काम लेना होगा और अपने स्वास्थ्य का ध्यान बनाए रखें। वैसे किसी भी तरह का चोट चपेट दुर्घटना न हो जाए इसका ध्यान रखना होगा, क्योंकि दुर्घटना योग बनते हैं, वाहन भी सावधानी से चलाइएगा। जो कुंभ वाले हैं, आपके बारहवें भाव में शनिदेव वक्री हो रहे हैं, उनकी उल्टी चाल आपके जीवन में संघर्ष बढ़ाएगा। ऐसे में अपने से लगेगा जैसे अपने भी आपसे दूर हो रहे हैं, करीबी रिश्ते थोड़ा सा आपके आपसे दूर हो जाएंगे। जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर दूरी ना आ जाए इसका भी ध्यान रखना है। इसमें सीनियर की सलाह जरूर लीजिएगा। व्यवसाय में किसी भी तरह का इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ये समय आपके लिए उतना अच्छा नहीं है, तो सोच समझ कर आगे बढ़िए। और जो मीन वाले हैं उनके लिए ये वक्त बढ़िया है, क्योंकि आलस्य को हावी ना होने दें, समय का फायदा उठाए, व्यापार से जुड़े हुए नए अवसर मिलेंगे, आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे, समाज में पहचान बनेगी, वैवाहिक जीवन बढ़िया है, माता पिता का साथ मिलेगा और धन की स्थिति आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी। तो मीन वालों को यह समय अच्छा, नौकरी व्यवसाय में तरक्की और जीवन में खुशियां आती हुई दिखती है, धन लाभ होगा। तो आप इसका समय का फ़ायदा आपको जरूर उठाना है। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, लेकिन एक बात याद रखिएगा, रोज़ शाम में ओम शं शनैश्चराय नमः का पाँच बार जप करें और शनि चालीसा का पाठ करें तो आपके लिए बढ़िया रहेगा। हर हर महादेव, धन्यवाद।